भगवान गणेश हिंदू परंपरा में एक खास थान रखते हैं उन्हें विगन हर्ता या बाधाओं को दूर करने वाले भगवान के रूप में जाना जाता है दस दिनों तक चलने वाले गणेश उस्तफ के दौरान गरीब से लेकर अमीर हर कोई उनके दर्शनों का लाव लेना चाहता है ऐसे में एशिया और देश के सबसे अमीर बिजनसमेन मुकेश अम्बानी भी अपने परिवार के साथ गड़पती की भवे प्रतिमा के दर्शन करने के लिए मुंबई के लाल बाग के राजा के पास पहुँचे इस दोरान मुकेश अम्बानी अपनी गोल्डन कलर की रॉल्स रॉयस कार में नज़र आए पूरा अम्बानी परिवार लाल बाग के राजा के दर्शन करने पहुँचा मुकेश अम्बानी के साथ उनकी पत्नी नीता अम्बानी, बेटे अनन्त अम्बानी, बेटी इशा अम्बानी और दोनों बेटे भुएं और उनके बच्चे भी मौजूद थे जैसे ही अंबानी परिवार वहां पहुंचा तो उन्हें देखने के लिए वहां भारी भरकम भीड जमा हो गई इस वीडियो में मुकेश अंबानी ने अपनी बेटी ईशांबानी के बच्चो कृष्णा और आध्या को पुजारी के हाथ में देकर बप्पा के चड़नों से आश्रिवाद भी दिलवाया है पुजारी ने पुजा के लिए लाल कपडों को भगवान के चड़नों में लगा कर फिर अंबानी परिवार के सहस्यों के गले में डाला है सबी ने टीका लगवाया इतने ही नहीं दौनों बच्चों के गले में भी भगवान के चड़नों से लाए गए कपड़ों को लगाया गया ताकि उनको आशिरवाद मिल सके अगर आप इन तस्वीरों को गौर से देखें तो नीतामबानी पिंक कलर के सूट में नजर आई बहुरादी का मर्चंड लाइट कलर के सूट में माते पर तिलक लगा कर बेहत खुबसूरत लग रही थी वहीं शामबानी ग्रीन कलर के एथिनिक लुक में नजर आई मुकेश अमबानी ने लाल बाग के राजा के पैरों में फूल अर्पित कर आश्रिवाद लिया और पूजा अरचना भी की इसके लावा इस दोरान नीतामबानी ने बड़े अच्छे से हाठ जोड़कर प्रभू का अभी वादन भी किया लाल बाग में मुकेश अमबानी और उनके परिवार की सुरक्षक लिए कड़े इंतिजाम किये गए थे उनके आसपास कैई गनर तैनाथ थे मुकेश अमबानी अपनी रॉल्स रोयस कार में नजर आये जाते हुए और इसके अलावा बाकी फैमिली मेंबर्स मजरडीज और BMW में दिखाई दिये देश में 19 सुतंबर को गड़पती उस्तफ की शुरुआध हुई थी और इसी दिन देश के सबसे अमीर शक्स बुकेश अमबानी ने गड़पती बपा का स्वागत अपने आवास एंटीलिया में भी किया था उनकी आवास एंटीलिया पर अपनी हस्तिया इस दिन पहुंची थी और गड़पती बपा के दर्शन किये जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वारेल हुई थी